मेरा नाम अनीता प्रसाद है। आज मैं आपको तिल के पराठे विथ लहसुन ट्विस्ट डाल के अपने तरीके से बनाना सिखाती हूँ। आइए देखते हैं उसके लिए क्या सामान लगेगा। ये दो कटोरी मैंने आटा लिया है। ये मल्टीग्रेन आटा है, आप कोई भी आटा इस्तेमाल कर सकती हैं। ये व्हाइट तिल है, ये लहसुन के पेस्ट है, ये ग्रीन चिली है, धनिया पत्ता है और ये सॉल्ट है। आइए बनाते हैं। सबसे पहले आटा को लेंगे, व्हाइट तिल को डालेंगे। आप कम या ज्यादा डाल सकती हैं। लहसुन है, करीब डेढ़ चम्मच है, ये मैंने ले लिया है। ग्रीन चिली, धनिया पत्ता और ये करीब दो से तीन पिंच सॉल्ट, आप अपने टेस्ट के हिसाब से आप डाल सकते हो। को मिक्स करते हुए हम लोग दो से तीन स्पून ऑयल डाल लेंगे। मैंने ऑलिव ऑयल डाला, आप कोई भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। इन को मिलाने के बाद पानी से गूंद लेंगे। सॉफ्ट गूंदेंगे हम लोग, थोड़े थोड़े पानी डालकर गूंदे ताकि गीला नहीं हो जाए। और दोनों हाथों से अच्छे से मिलाकर गूंदे। गूंदना है। आइए बनाते हैं। पहले छोटे छोटे गोले हम लोग बना लेंगे, उसके बाद बेलना शुरू करेंगे। बेलने के बाद इस पर ऑयल हम लोग लगाएंगे, बहुत ज्यादा नहीं लगाएंगे, कहीं कहीं, और इसको बीच से ऐसे फाड़ देंगे और ऐसे घुमाते हुए हम लोग रोल कर लेंगे और फिर इसको बीच से प्रेस कर देंगे और फिर एक बार हम लोग बेल लेंगे। थोड़ा मैंने मोटा ही रखा है तब है। आइए अब बनाते हैं। इसे दोनों तरफ से अच्छे से हम लोग पका लेंगे, फिर ऑयल लगाएंगे या घी भी आप लगा सकते हैं या बटर भी आप लगा सकते हैं। देखिए दोनों तरफ, और सीख चुका है। आइए अब घी लगाते हैं। मैंने ऑलिव ऑयल डाला है, आप कोई भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं या घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं या बटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑयल या घी लगाते समय हमेशा अपने टेम्परेचर, चूल्हे के टेम्परेचर को लो कर दें ताकि पराठे जल नहीं जाएं। देखिए कितना यम्मी लग रहा है। आइए अब निकालते हैं। तो देखा दोस्तों आपने कितनी आसानी से और कितनी यम्मी ये पराठे बन गए। मेरी बनाई ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई तो आप मुझे सब्सक्राइब कीजिए और मुझे लाइक कीजिए। Thank you.